नमस्कार, सलाम। न्यूज़क्लिक के डेली राउंड अप में आपका स्वागत है। मैं मुकुल सरल। पंजाब की पगडंडियों से शुरू हुआ किसान आंदोलन सबसे पहले देश की राजधानी दिल्ली के द्वार पर पहुंचा। फिर आपने देखा कि पैर पसारते हुए उसने हरियाणा के साथ पश्चिमी उत्तर प्रदेश में एक बड़ी हलचल पैदा की और अब ये किसान आंदोलन अवध पहुंच चुका है और पूर्वांचल की राह पर है। वैसे सच तो ये है कि आज ये आंदोलन पूरे देश का आंदोलन बन चुका है, पूरे देश में फैल चुका है। इस पर बात करने से पहले जानते हैं आज की हेडलाइंस। सीतापुर में किसानों की महापंचायत, अवध में दस्तक के साथ आंदोलन पूर्वांचल की राह पर। चार महीने से जलनिगम कर्मियों को नहीं मिला वेतन, नए रिटायर्ड कर्मचारियों को डेढ़ साल से नहीं मिल रही पेंशन, अनिश्चितकालीन धरने पर बैठे कर्मचारी। खोरी गांव मामले में कोर्ट ने केंद्र सरकार से मांगा जवाब, क्या खोरी वासियों को पीएम आवास योजना से मिल सकता है घर? तमिलनाडु में सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को प्रोफेशनल कोर्सेज में मिलेगा सात दशमलव पांच प्रतिशत स्पेशल कोटा, पढ़ाई का पूरा खर्च उठाएगी तमिलनाडु सरकार। और देश में पिछले 24 घंटे में कोरोना के छब्बीस हजार एक सौ पंद्रह नए मामले, दो सौ बावन मरीजों की मौत। उत्तर प्रदेश में किसान महापंचायतों का सिलसिला तेज होता जा रहा है। सोमवार को बारी थी सीतापुर की। लखनऊ से सटे सीतापुर में 20 सितंबर के दिन किसान महापंचायत का आयोजन किया गया, जिसमें सीतापुर, बहराइच, लखीमपुर, पीलीभीत, शाहजहांपुर, हरदोई समेत उत्तराखंड के रुद्रपुर जिले से आए हजारों किसानों ने शिरकत की। इसकी खास बात यह रही कि पुरुष किसानों के साथ-साथ इसमें महिला किसान भी भारी संख्या में शामिल हुई। महिला किसानों ने साफ कहा कि हम अच्छे से जानते हैं हम यहाँ क्यों आए हैं, हमें ना तो फुसला कर लाया जा सकता है और ना ही लालच देकर। हम अपने सवालों के साथ मोदी योगी से जवाब लेने आए हैं। ये महापंचायत दिल्ली बॉर्डर पर किसान आंदोलन को लीड कर रहे संयुक्त किसान मोर्चा के बैनर तले आयोजित की गई। इस महापंचायत में राकेश टिकैत, मेधा पाटेकर, डॉक्टर सुनीलम, संदीप पांडे समेत कई किसान संगठनों के नेता पहुंचे। इसमें दो राय नहीं कि जिस तेजी से यहां किसान आंदोलन पूरे यूपी का पूरे यूपी को अपनी जद में ले रहा है, उसने मोदी योगी सरकार के लिए एक बड़ी चुनौती पैदा कर दी है। पश्चिमी यूपी में किसान आंदोलन अपना जलवा कायम किए हुए है, लेकिन अब अवध के साथ पूर्वांचल में भी अगर किसान सक्रिय हो रहे हैं तो भाजपा सरकार के लिए आगामी चुनाव मुश्किल भरे हो सकते हैं। उत्तर प्रदेश जल निगम के कर्मचारियों ने एक बार फिर से धरना प्रदर्शन शुरू कर दिया है। मांगे वही पुरानी हैं, वेतन और पेंशन, लेकिन उम्मीद नहीं है, हौसला नया है। दोबारा से धरना प्रदर्शन शुरू करने के बारे में उत्तर प्रदेश जल निगम के मजदूर यूनियन ने कहा, के प्रबंध निदेशक से कई दौर की बैठकें हुई, वार्ताएं हुई। इसके बावजूद डेढ़ साल से सेवानिवृत्त या मृतक कर्मचारियों के परिजनों को पेंशन नहीं दी जा रही। इसी को लेकर 20 सितंबर से संगठन के कर्मचारियों और उनके परिजनों ने अनिश्चितकालीन धरना एवं प्रदेशव्यापी सत्याग्रह शुरू कर दिया है। यूनियन के अध्यक्ष राम सनही यादव ने बताया, सर्वोच्च न्यायालय ने 9 सितंबर साल 2019 को पारित एक आदेश में सभी कर्मचारियों को उनकी नियुक्ति की तारीख से गणना करते हुए पेंशन से जुड़े लाभ दिए जाने के निर्देश दिए थे। लेकिन 30-35 वर्षों की सेवा करने वाले कर्मचारियों को भी उत्तर प्रदेश जल निगम प्रशासन पेंशन नहीं दे रहा है। आपको बता दें कि वेतन को लेकर भी जल निगम के कर्मचारी बेहद परेशान रहते हैं। इससे पहले वे कई मर्तबा प्रदेश भर में धरना प्रदर्शन कर चुके हैं। हर बार सरकार वेतन देने का वायदा करती है, जिसके बाद कर्मचारी अपना धरना प्रदर्शन रोक देते हैं। लेकिन हर बार की तरह एक दो महीने की तनख्वाह देकर कर्मचारियों को बहला दिया जाता है। यूनियन के अध्यक्ष राम सनही यादव ने आगे कहा कि अभी अप्रैल की सैलरी मिली थी, लेकिन मई 2021 से लेकर अभी सितंबर तक का कोई वेतन या पेंशन नहीं दी गई। अब बात खोरी गांव की। हरियाणा के फरीदाबाद के खोरी गांव को प्रशासन ने अतिक्रमण के नाम पर उजाड़ तो दिया, लेकिन अब हजारों परिवार बेघर हैं। प्रशासन ने उनके लिए समुचित पुनर्वास की व्यवस्था भी नहीं की। पुनर्वास संकट को लेकर ही सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है, जिसमें 20 सितंबर को सुनवाई करते हुए कोर्ट ने सरकार से अपना जवाब देने को कहा कि क्या खोरी से हटाए गए लोगों को प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत घर दिया जा सकता है। आपको बता दें कि प्रशासन पर पुनर्वास को लेकर कई गंभीर आरोप लग रहे हैं। कई परिवार जो पुनर्वास के पात्र हैं, लेकिन वो प्रशासन द्वारा मांगे जा रहे पैसे देने के लिए समर्थ नहीं हैं। वो आज भी बेघर ही हैं, जबकि प्रशासन कुछ चुनिंदा लोगों को पुनर्वास के दावे को स्वीकार कर रहा है और दूसरी तरफ प्रक्रिया और कागजात की कमी के नाम पर हजारों परिवारों के दावे खारिज कर रहा है। अब चलते हैं तमिलनाडु। तमिलनाडु की स्टालिन सरकार अपने कई प्रगतिशील फैसलों के चलते चर्चा में आती रही है। ऐसे ही सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को लेकर तमिलनाडु की स्टालिन सरकार ने एक फैसला लिया है। इस फैसले के अनुसार तमिलनाडु के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को आगे प्रोफेशनल कोर्सों में एडमिशन के लिए साढ़े सात फीसद का स्पेशल कोटा मिला करेगा, जिसमें सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले गांव और गरीब किसान मजदूरों के बच्चे भी प्रोफेशनल कोर्सों में एडमिशन ले सकेंगे। इस स्पेशल कोटे को लेकर मुख्यमंत्री स्टालिन ने एक और बड़ा फैसला लिया है। स्टालिन ने घोषणा की है कि स्पेशल कोटे से आने वाले सरकारी स्कूलों के इन बच्चों की फीस भी तमिलनाडु सरकार खुद वहन करेगी। तमिलनाडु विधानसभा में इस स्पेशल कोटा के लिए बिल पेश करने के दौरान मुख्यमंत्री स्टालिन ने कहा, सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बहुत कम बच्चे ही प्रोफेशनल कोर्सों में दाखिला ले पाते हैं। परिवार की आर्थिक स्थिति खराब होने के चलते और जागरूकता की कमी के चलते प्रोफेशनल कोर्सेज में दाखिला लेने वाले सरकारी स्कूलों के छात्रों की संख्या काफ़ी कम है।
यह स्पेशल कोटा आने के बाद इंजीनियरिंग, एग्रीकल्चर, फिशरीज और लॉ जैसे प्रोफेशनल कोर्सेज में एडमिशन के दौरान सरकारी स्कूलों के स्टूडेंट्स के लिए सात दशमलव पाँच फीसदी सीटें आरक्षित हो जाएंगी। इसका लाभ निश्चित ही सबसे कमज़ोर पृष्ठभूमि वाले बच्चों को मिलेगा। अब बात कोरोना महामारी की। देश में 24 घंटों में कोरोना के 26,115 नए मामले दर्ज किए गए हैं। इस दौरान दो सौ बावन मरीजों की मौत हो गई है। इस तरह देश में कोरोना पॉजिटिव मरीजों की कुल संख्या तीन करोड़ पैंतीस लाख तक पहुंच गई है, जिसमें से अब तक चार लाख पैंतालीस हजार तीन सौ पिचासी लोगों की मौत हो चुकी है। बात अगर वैक्सीन की करें तो प्रधानमंत्री के जन्मदिन पर दो करोड़ से भी अधिक वैक्सीन लगाई गई। भाजपा तो भाजपा, भाजपा के न्यूज़ चैनलों, सॉरी मीडिया यानी गोदी मीडिया चैनलों ने इसे ऐतिहासिक बताया। इस कथित ऐतिहासिकता से कुछ और प्रूव हो ना हो, लेकिन एक बात तो प्रूव हो ही गई कि इस देश में स्वास्थ्य कर्मियों में इतना बल तो है कि एक दिन में भी दो करोड़ से अधिक वैक्सीन लगा सकें। इसका मतलब है अगर वैक्सीन उपलब्ध कराई जाए तो हर रोज ही दो करोड़ वैक्सीन लगाई जा सकती हैं। लेकिन क्या ऐसा हुआ? स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार पिछले 24 घंटे में मात्र छियानवे लाख छियालीस हजार वैक्सीन ही लग सकी हैं। और अंत में कार्टून, Cartoon click मैनेजमेंट सबसे बढ़िया। जी हाँ, ए आई सी टी ई के मुताबिक 2021-22 में देश में इंजीनियरिंग सीटों की कुल संख्या पिछले 10 वर्षों में सबसे कम रही है। वहीं बताया जा रहा है कि हाल के वर्षों में मैनेजमेंट यानी प्रबंधन पाठ्यक्रमों में सीटों की अच्छी खासी वृद्धि हुई है। कार्टूनिस्ट Irfan इसी खबर को आधार बनाकर व्यापक संदर्भों में व्यंग कर रहे हैं, क्योंकि आज मैनेजमेंट ही सबसे बेहतर काम या कला हो गई है। सरकार के एक इशारे पर आज सब कुछ मैनेज ही हो रहा है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। इन खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट NewsClick डॉट इन पर विजिट कर सकते हैं, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमारे फेसबुक पेज, इंस्टाग्राम पेज और ट्विटर हैंडल पर हमसे जुड़ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।